Hello everyone, I am M K और आज की इस वीडियो में आप लोगों के लेकर आया हूँ एक ऐसा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ देने वाला है। जी हाँ, अगर आप एक redmi या एम आई डिवाइस के यूजर्स है और वो डिवाइस आपका हो चुका है ओल्ड, तो उनके अब कोई भी अपडेट आपको देखने को नहीं मिलेंगे, चाहे वो आपके यहाँ पे सिस्टम ऐप्स अपडेट हो या फिर यहाँ पे गूगल सिक्योरिटी पैच का अपडेट हो या फिर आपका ओ टी अपडेट हो, यानी आपका फ़ोन परमानेंटली है जो भाई बाहर निकाल दिया गया है अपडेट के सेशन से और कोई भी अपडेट नहीं मिलेगा। इनके अंदर बहुत सारे डिवाइसेज को लिस्ट किया गया है जो कि मैं आज के इस वीडियो में बताऊंगा और आप कमेंट करके बताना कि इनमें से कौन सा डिवाइस आपके पास है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे मैं जो भी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूंगा ना, ये एक ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन है, कोई अनऑफिशियल नहीं है। ये Xiaomi की तरफ से है जो प्रोवाइड किया गया लिस्ट है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, EOS Product List, यानी एंड ऑफ, समझ गए ना, software अपडेट जो भी आप मान लो। तो यहाँ पे पूरा मेंशन किया गया है कि अब इनका है जो कोई भी software अपडेट यहाँ पे लिखा हुआ है जो कि आप देख सकते हो नहीं मिलेगा, चाहे वो सिक्योरिटी पैच का और firmware का अपडेट हो या फिर कोई भी किसी टाइप का अपडेट हो, सारे अपडेट से इन्हें जो बाहर निकाल लिया गया है। अगर हम डिवाइस लिस्ट की बात करें कौन कौन से डिवाइस इसमें मेंशन किए गए हैं, तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख पाओगे है हमारा एम आई वन, एम आई का four C six, Note Pro, A two, Pad four plus, Mix three, another आता है एम आई का two five six X Mix, A two lite, Max three, Mix three, another है हमारा एम आई का two A five S eight S A Mix two, Mi Pad eight lite eight U D. अब आता है हमारा एम आई का three five S plus, Note Max Pad Mix two S और M I nine A C. Another यहाँ पे आपको देखने को मिलता है एम आई का four five C, Note two, Max two, Pad three, Mix two S और एम आई प्ले। इसके बाद आपको देखने को मिलता है यहाँ पे मी का four S, five X, Note three, A one, Pad four और मी एट एक्सप्लोर एडिशन। तो ये सारे लिस्ट हो गए हमारे जो कि मी के अंदर आते हैं, Xiaomi के अंदर आते हैं। अब आता है Redmi का। तो ये है हमारा Redmi का डिवाइस जो कि Redmi one, three X, five A, Note four, six Pro, Note seven. उसके बाद है हमारा Redmi का one S, Redmi four, Note one, Note four X, Redmi six A, Note seven S. Another है Redmi two, Redmi four X, Redmi Note one S, Redmi Note five, Redmi S two, Redmi Note seven Pro. अब आता है Redmi का A two, Redmi four A, Redmi Note two, Redmi Note five A, Redmi Y two, Redmi K twenty. Another है हमारा Redmi का three, Redmi five, Redmi Note two Pro, Redmi Pro, Redmi Note six Pro, Redmi seven. और है उसके बाद यहाँ पे Redmi का three S, Redmi five plus, Redmi Note three, Redmi six, Redmi Go और Redmi Y three.
तो ये जो टोटल डिवाइस लिस्ट है जो कि मैंने आपको यहाँ पे दिखाया है, सबका मैंने नाम भी रीड करके बता दिया ताकि आपको अच्छे से पता चल पाए। इन डिवाइसेज को अब कोई भी software, security patch, app update का प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। तो अगर आप इसे कंटिन्यू यूज करना चाहते हो तो कर सकते हो, या फिर बूटलोडर अनलॉक करके कस्टमर वगैरह डाल सकते हो, ये डिपेंड करता है आपके ऊपर। लेकिन आपने अगर उम्मीद कर रखा था कि क्या पता हमें आगे चल के कोई अपडेट देखने को मिल जाए, तो यहाँ पे क्लियर रूप से बता दिया गया है भाई कि अब हम यहाँ पे कोई भी लॉन्गर अपडेट यहाँ पे नहीं देने वाले इन सभी डिवाइसेज को। तो आप कमेंट करके बताओ कि इनमें से कौन सा डिवाइस आपके पास है। और भाई ये सुन के बहुत अफसोस होने वाला है आपको कि भाई इनका टाइम ख़त्म हो चुका है। बस ये एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन था जो कि आपके साथ करना था शेयर। आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपके पास ये डिवाइसेज है तो भाई बहुत बुरा लगा होगा, अगर नहीं है तो आप भाई गुड लक में हो, आपका लक अच्छा है क्योंकि आपको अभी अपडेट मिलने का चांस है, क्योंकि यहाँ पे उसे रिजेक्ट नहीं किया गया। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और ऐसे इन्फॉर्मेशन मैं आपके लिए लेके आता रहूँगा जो कि आपके काफ़ी काम आने वाली है। तो उसके लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अभी मैंने आपको एक वीडियो प्रोवाइड किया कि कैसे आप विदाउट कस्टमर रिकवरी के अपने फ़ोन को रूट कर सकते हो, और साथ ही साथ आप यहाँ पे आईफोन वाला जो iOS स्टाइल का लॉन्चर है उसे कैसे एक्टिवेट कर सकते हो वो भी मैंने आपको बता रखा है। तो आप उन वीडियो को देख लेना, आपको जल्दी देखने को मिल जाएगा। So thanks for watching, bye bye.